असलामों आलेकूम, तो चलिए आज हम बनाते हैं बड़िया सा दानेदार चिकन का कूर्मा, एक दम मजेदार और घर के हाजर मसालों से, यह आप देख सकते हैं कितना बड़िया सा कूर्मा बना है, आप इद पर बना सकते हैं, और बहुत है डिलिशिस लगेगा, रोटी परा यह दकरी बना साड़े साथ सो गराम चिकन है, आप एक किलो तकी ले सकते हैं, मैंने चरवी निकाल ली, दो तीविन पाने से धो के निताने, दस-पंदरा मिनिट के लिए छन्निंग के ओपर मैंने साइपर रख दिया था, अब चूरी की मदद से इस तरीकी से पोक कर दीज चार छोटी चाय के चमच धनिया पाउडर, दो छोटी चाय के चमच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चाय का चमच भूना पिसा जीरा पाउडर, आदा छोटा चाय का चमच हल्दी पाउडर, आदा छोटा चाय का चमच में जो स्पाइसी वाली लाल आप चाहें तो एक छोटा चाय का चमश दाल सकते हैं, एक कब भर कर गाड़ी दही, आप ये सारी चीज को मिक्स कर लीजे और ठाक कर फुरज में आदे एक गंटे के लिए या जितना समय आपके पास हो उतने समय के लिए मेरिनेट करने रख दीजे, अगर आप चाहें तो आप बादाम मैंने छिलकी के साथ ही लिए है और ये 10 काजू है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजे और इसे भीगने के लिए सोख होने के लिए साइड पर रहने दीजे 15-20 मिनिट के लिए, तब तक इसके अलावा हम अभी प्यास पर आते हैं, ये तकरीवत 200 ग्राम प् पर ही निकाल लीजे नितार कर थोड़ा सा इस तरीकी से प्रेस करके निकाल लिएगा और इसे निकाल कर टीशू पेपर के उपर साइड पर रख दीजे, क्योंकि ये जो है ना प्यास उसका बाद में जब पकने के बाद भी बाहर निकलने के बाद भी उसका हुकिंग प्रो बहुत अच्छा फाइन पेस्ट होए तक इसे पीस लीजे ऐसे और इसे साइट पर रख दीजे अब हम एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं ये तकरीबन वनफोत जाइफल है चार-पांच हरी इलाइची एक जावितरी और एक बड़ी इलाइची काली वाली ये सारे को आप उ आपको लगे इसकी जो स्किन हरी इलाइची की तो उसे निकाल कर फेग दीजिएगा और इसे अभी हम साइट पर रख देते हैं जो फ्राइ करी हुई आप देख सकते हैं किसी थोड़ी डार्क होगी तो चलिए अब इन्हें आप चाहें तो हातों की मदद से क्रश कर लीजे या फिर मैं तो क्या कर रही हूँ मिकसे जार के अंदर दाल कर इसे बारिक पीस लेती हूँ ऐसे और इसे साइट पर रख दीजिए जब तक चिकन मेरेनीट हो रही थी हमने ये तीनों प्रिपरेशन कर ली चलिए अब हम कडाई के ओर चलते हैं और जो तेल था उसमें से मैंने थोड़ा निकाल लिया है और अब ये गरम मसाले है ये आदा चुड़ा चैका चम मजीरा, चार हरी लाइची, चार पाच ये सारा डाल दीजिए, चूला फास्ट आच पर चालू कर दीजिए और तेल में थोड़ा सा ये गरम मसालों को तर-तरा जाने दीजिए, जब अच्छे तर-तरा जाए तो जो चिकन मेरेनीट करके हमने आदे पौने घंटे पे पहले साइपर रखी थी वो सारी डाल इसमिलना इरफनानी रेम बोलकर और फास्ट आच पर इसे बार-बार चलाते हुए चिकन को 2-3 मिनित तक पकने दीजिए, मैं 3 मिनित तक पका, रिम आप चाहे तो मीडियम पर रख सकते हैं बट मैंने फास्ट आच पर चूला रखा है, जब 2-3 मिनित तक पका ले तो चूल तो हमें इसे सुखा लेना है, चूला फास्ट आच करके इसे सुखा लेजिए, तब तक सुखाना है, जब तक यहां तेल ऊपर नहीं आ जाता और भूनने जाता हुए यह सूखने जाता हमारा यह जो ग्रेवी है, अच्छा अब इसी के दर्मियान में मैं डाल देती हूँ, चूला मीडियम आच करके, एक बार चला लेती हूँ, और वो जो कूटके नहीं रखा है, सबसे पहले जो मसाला मैंने कूटके रखा था, जो हरी, हरी, इलाइची वगएरा डाला हुआ, वो डाल देती हूँ, अच्छा बिरिस्ता जो हमने पीस कर रखा है, वो डाल इसी के दर्मियान में ही किया हूँ, कि हमने जो मसाले जो सारे डाले है, वो भूना भी जाएंगे, ये मसाले जो पानी जो छूटा हुआ था, वो भी भून जाएगा, और तेल छूट जाएगा, ये देखिए, आप देख सकते हैं, तेल छूट गया ना, तब यहाँ पर मैं मिकसर, दूनों मिकसर जार के अंदर से चला कर मैंने एक कप पानी डाला है, आप पानी टोटली आपके उपर है, आप कम भी डाल सकते हैं, इसे मिक्स कर लीजिए और चला लीजिए, अगर आपको नमक कम लगे तो चुटकी भर या नमक जो हिसाब से आपने अज़स्ट करन जब अच्छा उबाल आ जाता है, तो स्लो आज करके तकरीबन 12-13 मिनिट तक दम पर पकने दीजिए, तब तक पकाएं, जब तक चिकिन पूरी तरीके से गल नहीं जाती, चलिए तकरीबन 12 मिनिट हो चुके हैं, और चिकन गल चुकी, क्योंकि मेरी चिकन बहुत छोटी थी तो चलिए, अब 12 मिनिट के बाद, आप बराबड से मेरा ग्रेवी भी परफेक्ट है, तेल भी आप देख सकते हैं, मज़ेदार सा, अगर तरी वाला नासालन हो कोर्मा दानेदार, तो मज़ा ही क्या है, या आप देख सकते हैं, क्या बड़िया दानेदार हमारा चिकन कोर् बंदब आप इसे, रोटी पराथा, फुलका बटन आनकी से के भी साथ सब्सक्राव किजिए, वैसे इन में से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप महाँ चेक कर लीजेगा, वैसे मैंने कुछ कोर्मों की रेसिपी या पिर आप कह सकें, ग्रेवी अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंज में इस वाले वीडियो के लिंक जरु फरवर्वर्ड कीजिएगा, फिर से हाथिरों की नहीं शांदार दमदार रसिपी के साथ, अंटल एं, टेक केर लाफिस, बाबाई